कल क्या हुआ दोस्तों ना, घर में ढेर सारा काम है, जैसे कि छठ पूजा है और गेहूँ फैलाना, चावल धोना सभी लगा है। तो इसे मैं अगोरने के लिए यानी कि छत पे चली गई। दीदी ने बोला यहाँ से हिलना मत, मैं धो के फैलाई हूँ, तुम देखना कौवे या चिड़िया छुए नहीं। तो मैं बैठी रह गई गेहूँ के पास और मैं ध्यान से उतर गया कि मैंने चूल्हे पे घी पकने के लिए रखा था।
थोड़ी देर बाद धुआँ और बहुत सारी बदबू kitchen से आने लगी।
तो सबसे पहले मैं तो आई जब यहाँ पे kitchen में देखी कि मेरा घी से पूरी कढ़ाई जल गई है और मैं ये किसी को बता भी नहीं सकती क्योंकि <laughs> डांट पड़ेगी। और तब मैं आई नीचे से, फिर इसे पलटे से जैसे तैसे खुरचा, घी को मैंने अलग किया, घी भी हालांकि जल गया था। तब मैंने दिमाग लगाया, थोड़ा सा लिया बेकिंग सोडा और इस पे मैंने थोड़ा सा पानी डाला और ये नींबू का जो छिलका रहता है यानी कि निचोड़ा हुआ रस, इससे मैंने रब किया और सोच रही थी, भगवान से मना रही थी कि जल्दी जल्दी ये निक तो ये नींबू के छिलके से बेकिंग सोडा से मैंने खूब इसे रब किया, रब किया, रब किया और थोड़ी ही देर बाद मैंने देखा कि जो कढ़ाई की थी चिकनाई वो निकल गई। अब मैंने ये दिया लिया तो मैंने इसमें मिट्टी और निरमा जमाया हुआ था, थोड़ा सा पानी डाल के इसे रब किया। और इसके मैंने कैसे बनाया इस वीडियो को देखना है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी। तो इसे मैंने रगड़ा और रगड़ते रगड़ते मैंने देखा कि मेरी चिकनाई बहुत अच्छे से गायब हो रही है। अब देख तो लीजिए दोस्तों, बातों ही बातों में ये कढ़ाई हमारी साफ हो गई है, चमकने लगी थी। तो थोड़ा थोड़ा और इसे रगड़ लेना है साइड साइड से। देखिए आप कुछ ही मिनटों में देखेंगे कढ़ाई हमारी बिल्कुल बिल्कुल साफ सुथरी हो जाएगी। तो ये ट्रिक आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएगा। पीछे के साइड में मैंने मिट्टी लगाया है ताकि कढ़ाई की सतह मोटी रहे, इसलिए हम पीछे मिट्टी लगा देते हैं तो उसे ज़्यादा रगड़ते नहीं है। और ये बीच वाला पार्ट आप देख सकते हैं अच्छे से चमकने लगा है ना। तो मैं तो मम्मी को thank बोली क्योंकि ये नुस्खा मम्मी ने ही मुझे बताया है, तो thank you mummy. और ये नुस्खा आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये चमचमाती सी कढ़ाई मैं kitchen में जाके रख दी और किसी को पता भी नहीं चला, तो <laughs> कढ़ाई मेरी जल गई थी। तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कल फिर मिलेंगे, बाय बाय, लव you.